एक छोटे से गाव का नाम था सुन्दरपुर वहां की हरियाली, खुले आस्मान और नदियों की कल-कल ध्वनी मानो स्वर्ग को धरती पर लाने जैसा था इस गाव में रहने वाली एक साधारन सी लड़की थी जिसका नाम था राधा राधा के दिल में बड़े सपने थे, जो उसे बाकी गाव वालों से अलग बनाते थे राधा का परिवार साधारन था, उसके पिता खेती करते थे और मां घर का काम संभालती थी लेकिन राधा ने शुरू से ही कुछ अलग करने का सपना देखा था गाव की लड़कियां अकसर घर के कामकाज में ही लगी रहती थी और अधिकतर लोगों की सोच थी कि लड़कियों का काम बस घर संभालना है लेकिन राधा की सोच अलग थी वह जानती थी कि अगर उसे गाव में कुछ बदलाव लाना है तो उसे कुछ नया और बड़ा करना होगा एक दिन राधा ने अपने पिता से कहा बाबा, मैं अपना खुद का व्यवसाय शुरू करना चाहती हूँ पिता ने पहले तो उसकी बात को हलके में लिया लेकिन राधा की आँखों में आत्मविश्वास देखकर वे हैरान रह गए उन्होंने पूछा, क्या व्यवसाय करना चाहती हो राधा ने जवाब दिया, गाव में हम सभी लोग खेती करते हैं और हमारे पास बहुत सारे फसले होती हैं लेकिन हम उन्हें ठीक से बेच नहीं पाते मैं चाहती हूँ कि हम अपने फसलों से बने उत्पाद बेचें और गाव के लोगों को फायदा हो राधा की माँ को ये सुनकर चिंता हुई उन्होंने कहा, बिटिया, ये काम इतना असान नहीं है औरतों के लिए ये सब मुश्किल होता है राधा ने अपनी माँ की चिंता को समझा लेकिन उसने हार नहीं मानी उसने सोचा, अगर मैं हार मान लूँगी तो कोई और कैसे हिम्मत करेगा राधा ने अपने गाव की अन्य लड़कियों को भी इस योजना में शामिल करने का सोचा उसने अपने दोस्तों से बात की और उन्हें भी इस नए व्यापार में हाथ पोटाने के लिए प्रेड़ित किया गाव की कई लड़कियों ने उसकी योजना में दिलचस्पी दिखाई और इस तरह से उन्होंने मिलकर एक महिला समूँ बनाया राधा और उसकी साथी लड़कियों ने सबसे पहले गाव के उतपादों को एक अठा किया और उनकी पैकेजिंग की उन्होंने गाव के दूद, सबजियां और घर में बनी चीजों को पैक किया इसके बाद वे उन उतपादों को पास के शहर में बेचने के लिए निकल पड़ी शहर में जाकर राधा और उसकी साथी लड़कियों ने बाजार में अपने उतपादों की ब्रांडिंग की शुरुआत में लोगों ने इन्हें गंभीरता से नहीं लिया लेकिन जैसे जैसे वे गाव के शुद्ध उतपादों के बारे में जानने लगे उनकी मांग बढ़ने लगी कुछ ही महीनों में राधा का छोटा सा व्यापार तेजी से बढ़ने लगा उन्होंने अपने गाव के सभी लोगों को इसमें शामिल किया गाव की औरतें जो पहले घर के कामों में ही उलजी रहती थी अब वे सभी इस व्यवसाय का हिस्सा बन चुकी थी राधा ने देखा कि उनके उतपादों की मांग शहर में बढ़ती जा रही है इसलिए उसने अपने व्यवसाय का विस्तार करने का निरने लिया उसने गाव में एक छोटी सी फैक्टरी खोली जहां वे उतपादों को और भी बड़े पैमाने पर बना सकें गाव के लोगों को रोजगार मिलने लगा और सभी का जीवन स्तर सुधरने लगा राधा ने अपने पिता से कुछ पैसे उधार लेकर इस फैक्टरी को शुरू किया था लेकिन अब वे इतना कमा रही थी कि उसने जल्द ही सारा कर्ज चुका दिया राधा की सफलता की कहानिया पूरे जिले में फैलने लगी लोग उसकी तारीफ करते नहीं ठकते थे गाव की लड़कियों के लिए वह एक प्रेरना बन गई थी लेकिन राधा ने अपनी सफलता को कभी भी अपने सिर पर नहीं चड़ने दिया उसने हमेशा अपने साथियों का धनिवाद किया और कहा अगर आप सब का साथ नहीं होता तो मैं ये सब कभी नहीं कर पाती राधा की मेहनत और लगन से पूरा गाव एक नया रूप ले चुका था जो लोग पहले अपने जीवन में बदलाव की उमीद छोड़ चुके थे अब वे खुद पर और अपने सपनों पर विश्वास करने लगे थे राधा ने नकेवल अपने गाव को आर्ठिक रूप से मजबूत किया बलकि उसने गाव की लड़कियों के दिलों में भी आत्म विश्वास भर दिया अब सुन्दरपुर का नाम सिर्फ उसकी सुन्दरता के लिए ही नहीं बलकि राधा जैसी साहसी और मेहनती लड़कियों के लिए भी जाना जाता था राधा की कहानी इस बात का प्रमान है कि अगर हिम्मत और मेहनत से किसी काम को किया जाए तो सफलता निश्चित ही मिलती है उसने साबित कर दिया कि लड़कियां भी किसी से कम नहीं होती और अगर उन्हें मौका मिले तो वे भी दुनिया को बदलने की ताकत रखती है राधा ने अपने गाव की महिलाओं को सिर्फ रोजगार ही नहीं दिया बलकि उन्हें आत्मनिर्भर और सशक्त भी बनाया उसकी कहानी आज भी गाव के हर घर में सुनाई जाती है और हर नई पीरी को प्रेडित करती है राधा की सफलता की ये कहानी आज भी गाव की लड़कियों को ये सिखाती है कि सपने देखना जरूरी है और उन्हें पूरा करने के लिए मेहनत करना उससे भी ज्यादा जरूरी है सुन्दरपूर आज भी राधा को याद करता है और उसकी उपलब्दियों पर गर्व करता है